आदाब नाज़रीन, मैं अहमद अली तैयब आपका T-SAT के इस प्रोग्राम GURUKULA UDYOGA GUIDE में इस्तकबाल करता हूँ। जैसा कि आप जानते हैं, ये सिलसिला बराह रास्त टेलीकास्ट किया जा रहा है GURUKULA UDYOGA टीचर्स के लिए। आइए आज, जैसा कि आप जानते हैं, आज का टॉपिक CCE Urdu मुसलसिल जामे जांच Urdu है। आज हमारे स्टेडियम में माहिर सब्जेक्ट और पेशे से तदरी दर्स व तदरीस से मुंसलिक हैं आप Mohd Aleemuddin। आप फर्स्ट टू एथ Urdu के तरतीबकार के अलावा मुअल्लिफ हैं। आइए आज का इस टॉपिक को मैं अलीम साहब को दावत देता हूँ कि वो अपना तारुफ़ के साथ साथ इस टॉपिक पर नज़र वजाहत करें और ये बताएं कि किस तरह के सवालात और मुसलसिल जामे जांच होता क्या है और इसकी इम्तिहानात के मद्देनज़र, ख़ासकर GURUKULA UDYOGA टीचर के इम्तिहानात के मद्देनज़र किस तरह के सवालात आ सकते हैं, ये टॉपिक में कितने निशानात मिल सकते हैं और ये कंप्लीट वजाहत ताकि तलबा की निशानदही हो सके, मार्क्स के लिए अच्छे निशानात हासिल हासिल कर सके। तो आइए रऊफ़ साहब।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बहुत ही खुशी की बात है कि T-SAT की जानिब से GURUKULAM के जो टीचर्स रिक्रूटमेंट है उसके लिए जो एस्पिरेंट्स है या उम्मीदवार हैं उनकी तैयारी के लिए जो प्रोग्राम चलाया जा रहा है उसमें सबसे पहले मैं यहाँ पे आज का जो टॉपिक है मुसलसिल जामे जांच, कंटिन्यूस कॉम्प्रहेंसिव इवैल्यूएशन से मुताल्लिक़ मैं आज जो है ना कुछ सराहत करने की कोशिश करूँगा। तो आइए नाज़रीन आज का तो आइए नाज़रीन आज का जो टॉपिक है CCE continuous comprehensive evaluation, ये बहुत ही अहम है क्योंकि ये तदरीस से मुताल्लिक़ है। तदरीस इसके बगैर जो है ना बेमाने होगी, इसलिए इसको जानना ज़रूरी है। तो सबसे पहले मैं इस टॉपिक से मुताल्लिक़ इसका पस मंज़र क्या है उस
हाँ, आइए नाज़रीन, जैसा कि हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि CCE का क्या पस मंज़र है और CCE क्या है, इसका डेफिनेशन के साथ अगर आप हमारे तुलबा के लिए वजाहत करें तो ये बहुत अच्छी बात होगी। तुलबा जो है अच्छी तरह से जहन नशीन रखेंगे और इसमें आने वाले सवालात को वो हल कर सकेंगे। तो आज हम ये जानेंगे इसका पस मंज़र क्या है, CCE का पस मंज़र।
CCE एक का अगर हम पस मंज़र देखेंगे, इब्तिदाई से जो तालीमी कमेटीज हिंदुस्तान में या आज़ादी से पहले से जो है ना क़ायम की गई थी, उन तमाम कमेटीज का यह ख्याल था कि जांच का जो अमल है बैरूनी के बजाय दाखिली तौर पर भी होना चाहिए।
जी। जी।
जैसे कि हंटर कमीशन, जो सबसे पहले जो कमीशन हिंदुस्तान में बिठाया गया है, उसका भी यही ख्याल था। इसी तरह से सारडक कमेटी का ख्याल था। अगर आते आते हम देखेंगे यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन के में भी जो है ना कहा गया है कि जो जांच का अमल है, इवैल्यूएशन का अमल है, बैरूनी के बजाय दाखिली तौर पे भी होना चाहिए।
जी। जी।
इसी तरह हम देखेंगे मुदलियार कमीशन ने भी जो है ना इस बात पे जो है तवज्जो दी गई है अपनी रिपोर्ट में कि जांच बैरूनी के बजाय के अलावा अंदरूनी दाखिली तौर पे तदरीस के दौरान भी होनी चाहिए।
जी।
अगर हम आगे आते जाएं तो कोठारी कमीशन ने इस बात के ऊपर बहुत ज़्यादा तवज्जो दी है कि जांच ऐसी हो कि वो बच्चे की जो है ना हमाजहती तरक्की को जो है ना आ, तब ये करती हो या मदद देती हो, मदद देती हो, मदद देती हो।
जी। मद्देनज़र रखते हैं जी, मदद देती,
तो इसी तरह अगर हम और आगे आए तो इस बात को मजीद ज़्यादा जो है ना तवज्जो दिलाई गई है न्यू एजुकेशन पॉलिसी में।
जी।
न्यू एजुकेशन पॉलिसी में यह कहा गया है कि बच्चों की हमाजहती तरक्की के लिए एक ऐसा जो है ना जांच का तरीक़ेकार होना चाहिए जो बच्चे की हमाजहती तरक्की में मुआविन हो।
जी।
तो हम देखते हैं कि इसको जो है ना मद्देनज़र रखते हुए आ, कई आ, हम डिपेप के तहत जो है ना सीसी वगैरह के मॉड्यूल्स वगैरह बनाकर भी जो है ना टीचर्स को ट्रेनिंग दी गई थी और जो है ना उसको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की गई थी, लेकिन ये कोई कानूनी हैसियत नहीं रखती थी, लेकिन इसमें रिफॉर्म्स के लिए जो है ना कोशिश की गई थी।
जी, जैसा कि आप जानते हैं CCE के पस मंज़र में आपने बहुत अच्छी बात बताई, कोठारी कमीशन का जिक्र किया, आप न्यू पॉलिसी ऑफ एजुकेशन का जिक्र किया है। तो क्या इन इस तहत जांच के ऊपर जो कंसंट्रेशन कंसंट्रेशन ये लोगों ने किया था, इन्होंने तजावीज़ दी थी, इस पर CCE के तहत अब पिछले पाँच साल से हमारी रियासत में जो है ये काम चल रहा है, तो इस पस मंज़र में क्या सवालात आ सकते हैं किस तरह के सवालात आ सकते हैं, हम इसका अभी जायज़ा लेते जाएं, आगे बढ़ेंगे। आइए इसके बाद ये बताइए कि CCE की ज़रूरत क्यों महसूस हुई?
CCE जब जो नई तालीमी पॉलिसी में तैयब साहब, जो नई तालीमी पॉलिसी में कहा गया है कि मुसलसिल जामे जांच होनी चाहिए, तो इसी तरह से आ, इसके ऊपर जो है ना मज़ीद तहकीक़ात होती गई।
जी।
तो learning without burden, learning without burden की जो लर्निंग विथआउट बर्डन की जो रिपोर्ट पेश की गई है उसमें इस, इसमें बहुत ही जो है ना शिद्दत के साथ मुतालबा किया गया है कि मुसलसिल जामे जांच होनी चाहिए।
जी
तो इसके लिए NCF 2005 में तब्दीलियाँ रिफॉर्म्स लाई गई और जो है ना NCF 2005 के तहत जो है ना सेंट्रल गवर्नमेंट ने CCE को मुतारफ़ करवाया। तो उसी उस तो जो है हम यहाँ पे इस, इससे हम ये रोशनास हुए हैं कि CCE जो है ना एक एक अच्छा तरीक़ेकार है जांच का।
जी। आई
तो अगर हम इसकी ज़रूरत या इस्लाहात तो हमारी रियासत में अगर हम देखेंगे, हमारी रियासत में मुसलसिल जांच के इम्तिहान के तरीक़ेकार में हमारी रियासत ने भी जो है ना जब सेंट्रल गवर्नमेंट ने आ, सारे मरकज़ी ज़ेर इंतज़ाम इलाक़ों और मरकज़ी इस इलाक़ों के स्कूलों में जब जांच के तरीक़े को रोशनास करवाया तो रियासती हुकूमत ने भी जो है ना उसी रिफॉर्म्स को जो है ना अपने पास कबूल करने की कोशिश की।
जी जी।
तो रियासत तो मुसलसिल जामे जांच की इम्तिहान के तरीक़ेकार में रियासती हुकूमत ने भी जो है ना बाज़ इस्लाहात लाए हैं। मिसाल के तौर पे मुसलसिल जामे जांच के अमलावरी के तहत हस्ब ज़ैल हिदायत के मुताबिक इम्तिहान के तरीक़े में इस्लाहात की सिफारिश की गई है।
जी।
तश्कीली तश्कीली जांच के ज़रिए इम्तिहानात को कमरे जमात के अंदर अंजाम दे दिए जाने वाले तदरीसी अमल के हिस्से के तौर पर तब्दील करना, इम्तिहानात को आसान बनाना, रट कर याद करके इम्तिहान लिखने के के तरीक़े को निकाल कर बच्चे खुद से लिखने के तरीक़े को अहमियत देना,
जी। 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 एसी एसी
नशानात रैंक के नशानात रैंक या मुसाबिक़त को कम करके ग्रेडिंग के तरीक़े को मुतारफ मुतारिफ कराना है। मालूमात को अहमियत देने के बजाय मजमून वारी मुतय्यन करदा तालीमी मयारात इस्तेदादों को जांच में शामिल करना, मुअल्लिम की जान यानी तैयार किए गए पर्चे सवालात के ज़रिए बच्चों की जांच करना, यानी बाजार में अगर जो दस्तियाब हैं या दूसरे पब्लिशर जो छाप रहे हैं वैसे क्वेश्चन पेपर्स लिए बगैर टीचर जो है ना, क्योंकि टीचर ही जो है ना क्लासरूम में बच्चों को पढ़ा रहा है तो वही जानता है कि बच्चे क्या सीखे हैं, उसी की बुनियाद पे जो है यहाँ पे पर्चे सवाल टीचर ही बनाए और इम्तिहान भी उसी पर्चे के जरिए लिया जाए।
जी। अलीम सर, मैं यहाँ पर एक थोड़ी सी वजाहत चाहता हूँ, क्या इस तरह का सवाल आ सकता है? जैसा कि आपने बहुत अच्छी बात बताई कि पहले जो इम्तिहान होते थे वो एक कॉमन मेथड पर जो है पर्चे सवालात तैयार किया जाता था। आज ये कहा CCE के तहत ये कहा जा रहा है कि मुअल्लिम जो है कमरे जमात में पेपर को जो है बच्चों की सलाहियत पर तैयार करे। तो ये सवाल आ सकता है क्या क्या तालिब मुअल्लिम बच्चों की सलाहियत को मद्देनज़र रखते हुए कमरे जमात में सवालात को तैयार करता है? ये तरीक़ा न्यू पॉलिसी के तहत है, कोठारी कमीशन के तहत है या CCE के तहत है?
ये बिल्कुल आ सकता है। CCE के तहत जो है ना हम इसमें जब क्योंकि सराहत कर रहे हैं, इस्लाहात में जो है ना इस बात को लेके आए हैं, तो सवाल जो है ना इसी नौइयत का पूछा जा सकता है।
जी। पूछा जाता है। आइए अजीज़ तुलबा, आपको ये जो पॉइंट्स बताए जा रहे हैं इस पॉइंट्स को मद्देनज़र रखिए। आप अगर इस पर नज़र रखते हैं तो इस तरह के सवालात पॉइंट्स पर बन सकते हैं। आइए हम मज़ीद डिस्कस करेंगे। मैं अलीम साहब से चाहता हूं कि इसमें और कौन से नुकात हैं जिसकी वजाहत ज़रूरी है।
साहब जो है ना तैयब साहब, हम जो है देखें टीचर के बनाए हुए पर्चे सवालात के ज़रिए जांच की जानी चाहिए। इसी तरह सवालात जो है तज्ज़ियाती होना है, बनाए जाएं, कसीर जवाबी सवालात को शामिल किया जाए, ऐसे सवालात बनाए जाएं जिनसे बच्चों की इस्तेदाद की जांच होनी चाहिए।
जी। जी।
मजमून वारी जो है जांच होनी चाहिए, उसका जो है ना हर तालिब इल्म की तरक्की का रिपोर्ट इंदराज करना चाहिए, रजिस्टर्स में उसका एहतमाम भी करना चाहिए। तहरीरी इम्तिहान के अलावा ज़बानी इम्तिहानात का भी जो है एहतमाम करना चाहिए। बच्चों के किए गए कार्रवाइयाँ, सरगर्मियों का मुशाहिदा करना चाहिए, बच्चों को मनसूबा काम देना चाहिए, उसकी भी जो है ना जांच की जानी चाहिए। पोर्टफोलियो वगैरह का इनेकाद करके उसकी बुनियाद पे बच्चों की जांच की जानी चाहिए। मशगलों में शिरकतदारी किस तरह कर रहे हैं उसकी बुनियाद पे बच्चों की जांच की जानी चाहिए, टूल्स के ज़रिए जांच की जानी चाहिए। तो यहाँ पे जांच जामे होनी चाहिए। ये जो हमारी रियासती हुकूमत के ने जो जिन इस्लाहात को लेके आया गया है, जांच जामे होनी चाहिए। जांच ऐसी होनी चाहिए जिसमें तमाम चीज़ें शामिल हों। मिसाल के तौर पर वर्जिश की तालीम, फ़न और तहजीब तहजीब की तालीम, काम और कंप्यूटर की तालीम, वैल्यू एजुकेशन या अकदार की तालीम, माविन हयात महारतों की यहाँ पर देखेंगे हम जांच की जानी चाहिए। तो इन तमाम चीज़ों को जो है हम ये जांच रिफॉर्म्स में जो है ना शामिल किए हैं। और जांच के तरीक़ेकार में तश्कीली जांच के तरीक़े के ज़रिए बच्चों की जांच की जानी चाहिए और तश्कीली जांच को तदरीस का हिस्सा बनाना चाहिए, टीचिंग लर्निंग प्रोसेस का हिस्सा बनाना चाहिए। इसी तरह बच्चों के इस्तेदादों के हुसूल को ग्रेड निशानात के बजाय ग्रेड्स के ज़रिए ज़ाहिर करना चाहिए उनका जो परसेंटेज है।
जी।
जो भी बच्चे ने हासिल किया है, जो भी बच्चे ने तालीम हासिल की है, जो सीखा है, उसका एसएमसी या औलिया तुलबा के साथ जो है ना यहाँ पर बच्चा किस तरह सीख रहा है उसको जो है ना उनके वालिदैन से जो है ना यहाँ पर बतलाना है।
जी।
बच्चा किस तरह सीख रहा है, आपका रैंक ला रहा नहीं, बच्चा आपका किस तरह सीख रहा है ये बात जो है बतलाना है।
जी। जी। तो यानी कि आप इस सीसी के तहत ऐसे सवालात आ सकते हैं कि वो कौन सा तरीक़े तदरीस है जिसमें बच्चे की हमागीर तरक्की हो सकती है, तो यहाँ पर ये सवाल आ सकता है।
बिल्कुल आ सकते हैं, बिल्कुल।
तो औलिया हमारे इस तुलबा जो GURUKULA UDYOGA GUIDE से इस प्रोग्राम को रास्त तौर पे देख रहे हैं, आप इस बात को नोट कर लें कि हमा जहती तरक्की के लिए, बच्चे की तुलबा की हमा जहती तरक्की के लिए मुसलसल जामे जांच का जो निज़ाम है वो हमारी रियासत के अलावा हिंदुस्तान भर में इसको कुछ रियासतों ने इसे एक्सेप्ट किया है, इस पर अमल आवरी चल रही है, तो इस पर सवालात आ सकते हैं। तो इस इस प्रोग्राम और आपके टीवी चैनल की आपके स्क्रीन पर जो पॉइंट्स, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिखाई दे रहे हैं उसको आप नोट कर लें ताकि इम्तिहानात में इस पस मंज़र से आने वाले सवालात के जवाबात आप आसानी से दे सकें। तो आइए सर, हम ये पूछना चाहेंगे कि जैसा कि आप जानते हैं मुसलसिल जामे जांच, क्या इसका डेफिनेशन आ सकता है, तो उसकी तारीफ करते हुए ज़रा वजाहत कीजिए।
बिल्कुल बिल्कुल, ये जो जांच का मामला है, जांच तदरीस का हिस्सा है।
जी।
अगर कामयाब तदरीस होना है, बच्चे किस तरह सीख रहे हैं वो मालूम अगर हमें होना है, हमें चाहिए, तब जो है हमें इससे वाकिफ़ियत ज़रूरी है।
जी।
तो मुसलसिल जामे जांच एक जांच का तरीक़ा है
जी।
जो बच्चे की हमाजहती तरक्की और उसके अंदर होने वाली इल्म की तश्कील का जायज़ा लेने वाली जांच है।
जी।
साबिक़ में भी, माजी में भी जो है ना जांच की जाती थी, सिर्फ वहाँ पर जो है ना इल्म की यानी मालूमात की जांच की जाती थी, लेकिन यहाँ पे बच्चे के मुकम्मल हमाजहती तरक्की की जांच की जाती है।
इल्म की जांच, जी जी, आपने जी, आपने जिक्र किया था, अभी ये बताया था कि आपने वो किस तरह की एक्टिविटीज़ पे इन्वॉल्वमेंट है, मंसूबे काम दिए तो उसकी शराकत दारी क्या है, तो इस तरह के सवालात आ सकते हैं।
शरक, बिल्कुल।
तो ये मुसलसल जामे जांच की तारीफ, उसके साथ साथ इस्तेदादें वगैरह जो है इसके ऊपर कुछ सवालात आ सकते हैं, तो इसकी वजाहत की करते चलें।
मुसलसिल जामे जांच से क्या मुराद है पहले हम देखेंगे। स्कूल में मुनक़िद की जाने वाली जांच बच्चों में तश्कील इल्म की सलाहियत के अलावा शख्सियत की नशोनुमा का भी जायज़ा लेने वाली होनी चाहिए।
जी। जी।
इसी तरह ये जो मुसलसिल जामे जांच है सिर्फ निसाबी नहीं है बल्कि हम निसाबी मौज़ूआत को इज्तिमाई तौर पर जायज़ा लेने वाली है।
जी।
हम निसाबी और ज़ायद निसाबी दोनों भी चीज़ें शामिल हैं इसमें।
जी।
पहले जो जांच की जाती थी माजी में, ये जो रिफॉर्म्स आने से पहले या इस्लाहात से पहले, सिर्फ मालूमात की निसाबी नुकात की जांच की जाती थी, लेकिन मुसलसिल जामे जांच में हम हम निसाबी नुकात की भी जांच किया करते हैं।
जी। जी।
तो हम निसाबी नुकात जो है ना क्या है हम आगे देखेंगे। आ, और तालीमी म्यारात के हुसूल को मद्देनज़र रखते हुए अंजाम दी जाती है, यानी जो हम सब्जेक्ट वाइज या मजमून वारी जो तालीमी म्यारात जो स्टैंडर्ड्स एकेडमिक स्टैंडर्ड्स डिसाइड किए हैं उसके मुताबिक जो है ना ये अमल जारी रहता है।
अब जैसा कि आपने बहुत अच्छा जी जी आप तो क्या ये सवाल बन सकता है कि सीसीई के तहत निसाबी जांच के साथ साथ इजाफी इजाफी मजामीन
एग्जाम में पूछ सकता है कि सीसी एक कैसे तरीक़ेकार है, सीसी के जो तहत जो है ना किन किन नुकात को जो है ना जांच में शामिल किया जाता है, सीसी के उमूर उमूर क्या हैं।
जी। जी। हम निसाबी जैसा कि आपने कहा हम निसाबी।
तो तीन उमूर यहाँ पे हम देखेंगे, निसाबी, हम निसाबी, जायद निसाबी।
हाँ जी। ज़ायद निसाबी
सीसी के तहत जो है ना ये तमाम चीजें जो है ना उसमें शामिल हैं।
शामिल रहते
तो इस किस्म का भी सवाल पूछा जा सकता है। तो मुसलसिल से मुराद यहाँ पे अगर हम देखेंगे तदरीसी इक्तिसाबी अमल में मुसलसिल जो लफ्ज़ हम जो है ना देख रहे हैं, तो मुसलसिल से मुराद तदरीस व इक्तिसाबी अमल में किसी एक मौके तक महदूद नहीं रहना, बल्कि इक्तिसाबी नुकात को मुसलसिल मुशाहिदा करना, कमरे के अंदर कमरे जमात के बाहर हर वक्त जो है ना इसका मुशाहिदा करते हुए बच्चों की तरक्की का इंदराज करना और बच्चों के ज़रिए सीखने के दौरान जो जिन कमियां पाई जाएंगी या बच्चे जिन जिस मुकामात पे सीखने में पिछड़े हुए हैं वहाँ पर मजीद जो है ना उनको रिमीडियल टीचिंग देते हुए उन्हें आगे बढ़ाने का नाम ही मुसलसिल है।
जी हाँ जी हाँ। जी जी। जी। जी।
जबकि जामे का मुराद यहाँ पर है कि सिर्फ निसाबी मजामीन नहीं बल्कि बच्चे की हमाजहती तरक्की है।
जी।
हमाजहती तरक्की से मुराद बच्चे की जिस्मानी नशोनुमा, फिजिकल जो है ना उसका जो है ना एज के हिसाब से उसके अंदर डेवलपमेंट हो रहा है या नहीं, आ, उसके जिस्मानी जिस्मानी आज़ा जो है ना में नमू हो रहा है या नहीं, नशोनुमा हो रही है या नहीं।
जी। जी। जी।
इसी तरह जो है ना खेल कूद में वो हिस्सा ले पा रहा है या नहीं उम्र के लिहाज से।
जी।
अगर हम इसी तरह से देखेंगे ज़हनी तौर पे, यानी निसाबी मज़ामीन है यहाँ पर देखेंगे। उसके बाद अखलाकी वैल्यू एजुकेशन, वो किस तरह से बात कर रहा है, क्या वो बात करने की जो है ना तौर तरीक़ों से वाकिफ़ है, क्या इंटरपर्सनल बैन शख्सी क्या बोलेंगे हम बात करने बैन शख्सी जो है रिलेशनशिप्स यानी ताल्लुकात को जो है ना अच्छी तरीके से मेंटेन कर रहा है या नहीं, तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो उसके अंदर आनी चाहिए।
जी। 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 मुजाहरे में हिस्सा, हाँ जी हाँ, ताल्लुकात जो, जी। जी।
तो उन तमाम नुकात का भी जो है ना एक बच्चे की, की वो हिस्सा है, तो उसकी भी जांच होनी चाहिए।
जी।
लिहाजा तो जामे से मुराद है ज़हनी, जिस्मानी, अखलाकी और इल्मी मैदानों में तरक्की को जो है ना यहाँ पे हम लेंगे। जांच से मुराद बच्चों की तरक्की का तमाम जावियों से एहतसाब करना है, यानी एक जाविया नहीं बल्कि तमाम जावियों से, कोई भी उस बच्चे से ताल्लुक किसी भी पहलू को जो है ना हम छोड़ना नहीं।
जी, तमाम,
मिसाल के तौर पे आर्ट एंड कल्चर है, कोई बच्चा अच्छे से जो है ना ड्राइंग कर सकता है तो उसको भी जो है ना हम लेंगे।
जी।
कोई बच्चा अच्छे से खेलता है तो उसकी भी जो है ना परफॉर्मेंस को, मुजाहरे को जो है ना हम काउंट करेंगे यहाँ पे।
जी, काउंट करेंगे तो आइए नाजरीन, ये प्रोग्राम आप T-SAT पर मुशाहिदा कर रहे हैं। ये रास्त तौर पर टेलीकास्ट किया जा रहा है, ख़ासकर GURUKULA UDYOGA GUIDE के सिलसिले में उन तलबा के लिए जो GURUKULAM के मेन इम्तिहानात की तैयारी कर रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं, आज का आ, प्रोग्राम जो है CCE ज़बान के तहत है, तो इसमें जो है बच्चों की हमाजहती तरक्की का जो जिक्र है, इसके ताल्लुक से किस तरह के सवालात आ सकते हैं, इसको अलीम साहब से हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये दरअसल ये होता क्या है। ये हमाजहती तरक्की में जैसा कि आपने कहा कि बच्चे की नशोनुमा है, फिज़िकल और जिस्मानी अखलाकी वैल्यूज़ हैं, साथ ही साथ मज़ामीन हैं, खेलकूद के मैदान में वो किस तरह से पेश आता है, दोस्त अहबाब के साथ उसका रवैया कैसा है, ये एक मुअल्लिम को कमरे जमात में देखना पड़ता है, इसको इंदराज करना पड़ता है। तो आइए हम इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए मज़ीद ये जानना चाहेंगे कि इस टॉपिक के तहत और क्या क्या मौजू हो सकते हैं इम्तिहान के मद्देनज़र।
तैयब साहब, इससे पहले भी मैंने जिक्र किया है बच्चों की हमाजहती तरक्की से क्या मुराद है, यानी जामे तरक्की से मुराद बच्चों का दरसी किताबों की बुनियाद पर इल्म की तश्कील करने के अलावा जिस्मानी, ज़हनी, जज्बाती तौर पे, वो जज्बाती तौर पे भी जो है ना वो बच्चा उसके अंदर उम्र के हिसाब से जो उम्र में वो रह रहा है वो उम्र के हिसाब से उसके अंदर तब्दीली आने की ज़रूरत है।
जी। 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 जी हाँ। जी।
वो अच्छे जज्बात का मुजाहरा करना, यानी अगर कहीं कहीं किसी का इंतकाल हो गया तो गम का इजहार होना, अगर किसी का जो है खुशी का मौका है जब खुशी का इजहार होना, शादी का मौका है खुशी का इजहार होना, कोई जीत हुई खुशी का इजहार होना, तो जज्बात जो जिस मौके पर जिस किस्म के जज्बात होने चाहिए उसकी उम्र बच्चे के अंदर आना, अच्छे जज्बात आना, नफरत के गुस्से के या तशद्दुद के जज्बात के बजाय जो समाज काबिल कबूल जज्बात हैं वो जज्बात उसके अंदर आना चाहिए,
जी। अरे जी हाँ, जी हाँ। जी हाँ। वो बच्चे के अंदर वो आना चाहिए, जी हाँ। जी हाँ, ऐसे जज्बात जो जी ऐसे जज्बात जो समाज के लिए काबिल कबूल हों और महल वक़ू के हिसाब से हों, वो जज्बात का फ़रोग़ उस बच्चे में, उस तालिब इल्म में होना चाहिए।
काबिल कबूल होना चाहिए। हाँ हाँ और बिल्कुल। और उसी तरह देखेंगे हम समाजी तौर पे देखेंगे, समाजी तौर पे वो समाज का एक अच्छा शहरी बनना चाहिए, समाज में काबिल कबूल शख्स बनना चाहिए, वो अनसोशल एलिमेंट नहीं बनना चाहिए, समाज उसको अच्छे से कबूल करना चाहिए।
तो ये जी जी। जी।
तो ऐसे जो है ना उसके अंदर एक समाज कबूल करे उसको, एक अच्छा शहरी बने, हिंदुस्तान का एक अच्छा शहरी बने, a good citizen of India, ऐसा जो है ना उसको बनाने के वास्ते जरूरी है।
जी जी।
तहजीबी यानी जो हमारा कल्चर है उसको भी जो है ना उन्हें एहतराम करने वाला बने, क्योंकि हम जहाँ पे रहते हैं बसते हैं वो उसकी एक तहजीब है, उस इलाके की तहजीब है, उसका एहतराम करने वाला बने।
जी। जी हाँ, तहजीब तहजीब
उसी तरह हिंदुस्तान की एक तहजीब है, वो उस तहजीब का भी एहतराम करने वाला बने, उससे वाकिफ हो और उस, उस मुख्तलिफ तहजीबों को मानने वाले लोगों के साथ भी अच्छा बर्ताव करे, उनके सही भी अच्छे रवैये रखे।
जी। जी। अच्छा बर्ताव करे, जी।
इसी तरह बच्चों में इल्म की महारतें यानी इल्म आना उनके अंदर, नॉलेज आना, मुख्तलिफ मालूमात आना उनके अंदर, और जो है ना तजिया करने की सलाहियत आना, किसी मौजू को समझने की सलाहियत आना, उसी तरह महारतें आना उनके अंदर, महारतें बहुत सारी महारतें हैं, लाइफ स्किल्स आना है, इसी तरह से जो है ना ड्राइंग स्किल्स आना है, परफॉर्मिंग आर्ट्स की स्किल्स आना है।
जी। जी। जी।
इस तरह से हम इस्तेदाद यानी जो हम मजमून के तहत इस्तेदादें तय किए हैं उनको उनका भी आना ज़रूरी है।
जी।
और जो हमारा वैल्यू सिस्टम है,
जी।
बड़ों की इज्जत करना, अच्छाई की अच्छाई को अपनाना, अच्छाई की तारीफ करना, सच्चाई की तारीफ करना, ऐसे चीजें भी बच्चे के अंदर आना चाहिए।
जी। अपनाना, जी। जी।
यही जो है ना बच्चे के अंदर होने वाली हमाजहती तरक्की है। तो ये बच्चे के अंदर अगर पाई जा रही है तो इसकी भी जांच होनी चाहिए।
अच्छा, तो आइए नाजरीन, इस तरह के मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि क्या हमा जहती तरक्की के साथ साथ जो है अभी आपने बहुत अच्छी बात बताई कि अखलाक की तालीम और वैल्यूज़ एजुकेशन, फिर साथ साथ समाजी ए, समाज में घुल मिल जाना, ये तुलबा के लिए जो है सीसी के तहत है होता है, बल्कि क्या ऐसा सवाल आ सकता है?
ये हो सकता सवाल जो क्वेश्चन पेपर फ्रेम करने वाले हैं उन कुछ भी पूछ सकता, यानी उनके अंदर जो चाहे वो पूछ सकते हैं, बिल्कुल आसान चीजें भी पूछ सकते हैं, गहराई और गिराई की भी बातें भी पूछी जा सकती हैं, सतही तौर पे भी पूछी जा सकती हैं।
जी हाँ, इस टॉपिक के तहत जी बिल्कुल बिल्कुल, आपने बहुत अच्छी बात बताई। जी हाँ।
या आ, ये तो एक आ, जो टीचर है, जो गुरुकुल हम के जो स्कूल्स के लिए रिक्रूट उम्मीदवार हैं, तैयारी कर रहे हैं वो लोग, वो लोगों को चाहिए सतही इल्म भी होना चाहिए, गहराई और गिराई के साथ भी इसके ऊपर वो लोगों को जो है ना इल्म रहना जरूरी है।
जी तैयार वो लोग को और गहरे जी।
इसी तरह अगर हम देखेंगे हमारे जैसी तरीकों में बच्चों की मुकम्मल नशोनुमा में माविन तमाम नुकात असबाक में शामिल कर दिए शामिल कर दिए गए हैं।
जी। जी।
तो उसके मुताबिक हम देख सकते हैं निसाबी हम निसाबी का कोई फ़र्क करने की ज़रूरत भी नहीं रखी गई, यानी तमाम चीज़ों को उसके स्कूल में जो है ना जहाँ पे वो आ रहा है, क्योंकि हम जानते हैं कि school miniature of the society है तमाम, तो एक ऐसा इदारा है स्कूल एक बच्चों की ज़िंदगी को संवारता है।
अच्छा। जी।
तो जब आने के बाद उसको तमाम चीज़ें जहाँ पे मुहैया करने की कोशिश की गई है।
जी। आइए इस सिलसिले में जो है हम मुसलसिल जामे जांच क्यों, इसके तहत आप इसकी वजाहत करें और ये बताएं कि ये इसकी ज़रूरत क्यों महसूस हुई।
देखिए तैयब साहब, इसकी ज़रूरत इसलिए महसूस हुई कि पहले जो जांच का तरीक़ा था वो जांच के तरीक़े में सिर्फ इल्म की जो निसाबी किताबें थी उनमें दी गई मालूमात की बुनियाद पे सवालात पूछे जाते थे।
जी। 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 उसी पर जी जी।
वो बच्चा जो मालूम नशानात हासिल करता था या मार्क्स हासिल करता था या रैंक्स हासिल करता था, उसकी बुनियाद पे उसको जो है ना पास या फेल करार दिया जाता था, बल्कि और भी उसकी जो है ना पर्सनालिटी की, उसकी शख्सियत के पहलू हैं, उनको नज़रअंदाज कर दिया जाता था।
वो जी। जी जी। आपने बहुत अच्छी बात बताई, यानी कि जांच का जो पुराना तरीक़ा था वो सिर्फ इल्मी मालूमात तक था, निसाबी कुतुब तक ही महदूद था।
तो ये बिल्कुल।
अब इस तरीक़े तदरीस में ये है कि हमा जहती तरक्की, जैसा कि आपने अच्छा कहा कि उसके समाजी बर्ताव क्या है, अखलाकियात क्या है, उसके खेल कूद में दिलचस्पी क्या है, यानी कि बच्चा मरकूज़, तो इस तरह से सवालात आ सकते हैं। तो इसकी वजाहत करें कि ये इसको आप तफसील से हमारे नाजरीन और तलबा के लिए बताइए जो इम्तिहान की तैयारी कर रहे हैं।
तो उन्हें ये मालूम कर, होना चाहिए कि ये जो तरीक़ेकार है पुराने तरीक़ेकार का नेमुल बदल है, यानी उसको तब्दील कर दिया गया, मुतबादिल है।
जी। मुतबादिल।
अगले ज़माने में इसे बदला भी जा सकता है, हो सकता, लेकिन अब जो मुरव्वजा है हम इसे सही समझ रहे हैं।
जी जी हाँ जी हाँ। जी।
तो जांच का जो तरीक़ेकार है इससे एग्ज़ाम में ये पूछ सकता पूछा जा सकता है कि यही सीसी का जो तरीक़ेकार है उसमें आ, किसको आ, किसको हटाकर किसको जो है ना शामिल किया गया है।
जी। बिल्कुल बिल्कुल जी।
मार्क्स को हटाकर ग्रेड्स को शामिल किया गया है, ग्रेड्स को हटाकर मार्क्स को शामिल किया गया है, या जो है ना ये तरीक़ेकार जो है ना आ, मतलब बच्चों के अंदर दबाव को ख़त्म करने वाला है।
जी हाँ। बिल्कुल आपने अच्छी बात बताई कि हाँ, उनका बोझ, किताबों का बोझ ख़त्म करना, उनके जो है एक तरह का प्रेशर, जो कि कई बच्चे जो है मार्क्स की कमी पर, नशानात की कमी पर, हालांकि काबिल होते हैं, किसी वजह से वो इम्तिहान में कम मार्क्स लाते हैं तो उनके ऊपर एक तरह का प्रेशर था।
ग्रेड दबाव को यानी एक ज्यादा
तो गवर्नमेंट और जैसा कि आपने अच्छा कहा कई कमेटी ने उस पर सिफारिशात पेश की हैं, उसके बाद ये सिस्टम को हमारे पास नाफिज किया गया है।
बिल्कुल।
तो इस सिलसिले में जो है आप आगे इसकी वजाहत करते चलें कि किस तरह से ये तलबा के लिए ये सिलसिला जो है काबिल कबूल है और इसकी मज़ीद वजाहत करें कि मार्क्स किस तरह से लाएं तलबा।
तो आप जो भी उम्मीदवार हैं उन्हें चाहिए कि ये मुसलसल जामे जांच से मुताल्लिक़ मुकम्मल मालूमात जो है एस सी ई आर टी की साइट पर भी जो है ना रखी गई हैं।
जी जी।
वहाँ से भी जो है ना उनकी एक मॉड्यूल डाउनलोड कर कर वहाँ से भी जो है ना पढ़ सकते पढ़ सकते हैं, मुकम्मल मालूमात हासिल कर सकते हैं।
पढ़ सकते हैं, बिल्कुल अच्छी बात बताई आपने।
लेकिन उसमें मुकम्मल मालूमात नहीं है, टाइम टू टाइम उसमें तब्दीलियाँ लाई जा रही हैं, उनसे भी जो है ना बाखबर रहने की ज़रूरत है।
लाई जाए। जी।
तो हम मुसलसल जामे जांच के ज़रिए हम बच्चों के अंदर बहुत सारी चीज़ें लेके आ सकते हैं। तो ये मुसलसल जामे जांच पहले यहाँ पहले के और बाद अब में थोड़ा फ़र्क आया है कि 2009 आरटीई के तहत जो है ना इसे कंपलसरी कर दिया गया है।
जी। जी।
पहले कोई इख्तियार कर सकता था, कोई इख्तियार नहीं कर सकता था, लेकिन अब जो है क्योंकि आरटीई आ चुका है तो इसमें इसको हम देखेंगे आरटीई के
जी। जी।
आरटीई के देखेंगे हम कानून हक तालीम के तहत क्या किया गया है कि इसको एक कानून की शक्ल दे दी गई है सीसी को।
जी। जी।
अब तो हर जो है क्योंकि सेक्शन पाँच और जो है ना बाब पाँच और सेक्शन उनतीस में और सेक्शन दो के तहत जो है ना यहाँ पर जो है ना जामे जांच होनी चाहिए बोले हैं, क्योंकि छः ता चौदह साल के तमाम बच्चों के लिए जो है ना मुफ्त और लाजमी तालीम है।
जी।
इसके तहत जो है ना सीसीई को यहाँ पर यह सवाल पूछा जा सकता है किस सेक्शन के तहत सीसीई को कानून यानी लाजमी करार दिया गया है।
जी हाँ, जी हाँ। जी। दिया गया है,
तो आरटीई के बाब पाँच और सेक्शन उनतीस और रैली सेक्शन दो के मुताबिक बोल के बच्चे उसको जवाब दे सकते हैं।
जवाब दे सकते हैं।
इसमें और भी कुछ अलग किस्म से सवालात पूछे जा सकते हैं।
जी।
तो यहाँ पर हम देखेंगे कानून हक तालीम में क्या कहा गया है। बच्चों की जिस्मानी, ज़हनी, जज्बाती नशोनुमा यानी हमाज तरक्की की जांच भी की जाए। तो इसलिए क्या किए हैं, रिफॉर्म्स लेके आए हैं।
जी। ली।
इसी तरह बच्चों की हासिल करदा मालूमात, महारतें, इस्तेदाद की भी जांच की जाए। बच्चे क्या सीख रहे हैं, उनके अंदर कौन सी महारतें हैं, कौन से मयारात को हासिल किए हैं, इसकी भी जांच की जानी चाहिए।
जी।
ये कानून हक तालीम में बताया गया। इसी तरह बच्चों की सतह, उम्र के मुताबिक क्या इनमें जिस्मानी, ज़हनी सलाहियतों में फ़रोग़ पाई है या नहीं, इसकी भी जांच की जाने की बात कही गई है।
जी।
और मुमकिन हद तक मादरी ज़बान में तदरीस की भी बात कही गई है।
जी।
और जो जांच का मामला है, सबसे पहले खौफ और ख़तर के माहौल को ख़त्म करके बच्चे खुद अपने एहसास साथ, जज्बात के साथ जो है ना इजहार करने के काबिल बने, इसको जो है ना अहमियत दी गई है।
जी।
तो इसीलिए हम देखते हैं कि अगर हम देखते हैं कि रियासती तालीमी खाका 2011, 2009 में जब आरटीई में इन चीज़ों को शामिल किया गया और 2010 अप्रैल से जो है ना 10 अप्रैल से जो है ना इसको लागू कर दिया गया कानून को, तो हमारी हुकूमत ने भी यहाँ पे रियासती तालीमी खाके में जो है ना इसको अहमियत दी।
जी।
तो देखेंगे इल्म, यहाँ पे क्या बोले, इल्म, महारतें, रवैये, यानी रियासती तौर पे जो है ना क्या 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 की गई हैं।
क्या तब्दीलियाँ जो है एक्सेप्ट की गई हैं।
इल्म, महारतें, रवैये और रुझानात, तजिए की महारतें, इक़दार, अखलाकी बर्ताव वगैरह तमाम नुकात को तदरीस और इक्तिसाबी अमल का हिस्सा मानते हुए जांच की जाएगी बल्कि कहा गया है।
जी जी।
यानी नॉलेज, स्किल्स, एटीट्यूड्स, रुझानात, ये तमाम चीज़ों को महारतें, इक़दार, वैल्यूज और जो है ना बढ़ता वो तमाम चीज़ों को क्या करे, टीचिंग लर्निंग प्रोसेस का हिस्सा माना जाए, तसव्वुर करना।
जी। तसव्वुर, जी हाँ जी।
इसके बगैर टीचिंग लर्निंग प्रोसेस नहीं
ये ये जांच जो है हाँ मुकम्मल नहीं होगी।
मुकम्मल नहीं होती। जिस्मानी, ज़हनी, समाजी, जज्बाती नशोनुमा की वक्तन फ़ख्तन भी जो है ना जांच करने के लिए एनसीएफ में जो है ना यहाँ पर कहा गया है। इसी तरह ये भी कहा गया है कि तहरीरी इम्तहानात तक बल्कि हम देखेंगे तहरीरी इम्तहानात तक महदूद नहीं रहना, बल्कि ज़बानी इम्तहानात और महारतों पर मबनी इम्तहानात और तालीमी मयारात को जो है ना उसमें शामिल करने की बात कही गई है।
तो आइए नाजरीन, ये प्रोग्राम आप T-SAT पर मुशाहिदा कर रहे हैं। जैसा कि आपने अलीम साहब ने बताया हमको कि किस तरह से जो है इम्तिहान की तैयारी करनी चाहिए, उसके अलावा किस तरह के सवालात आते हैं, आरटीई का सेक्शन भी इसमें शामिल है, उस पर भी सवालात आ सकते हैं। और एक अच्छी सी बात आपने बताई थी कि इम्तिहानात, आपको ये सवालात भी आ सकता है कि इम्तिहानात तहरीरी ना हों बल्कि ज़बानी हों, और ज़बान के तहत इम्तिहानात में तकारीर का तकारीर का भी तकाबुल हो सकता है, और तहरीरी तौर पर भी जो है बच्चों से जो है किसी मौजू को दिया जाता है और तहरीर करने के लिए भी कहा जा सकता है कि इस तरह के सवालात भी आ सकते हैं। तो आइए हम इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए मोहम्मद अलीम Aleemuddin साहब से ये जानना चाहेंगे कि मज़ीद इसकी वजाहत करें, इस सिलसिले को आगे बढ़ाएं और ये बताएं कि तहरीरी के अलावा और क्या नुकात हो सकते हैं जिस पर हमको हमारे तुलबा ये GURUKULAM के तुलबा को जानना चाहिए।
देखें, CCE के तहत जिन नुकात को शामिल किया गया है तो सबसे पहले हम देखेंगे कि हाँ, यहाँ पे देखेंगे कि सबसे पहले जो है ना जांच और इक्तिसाब को जो है ना जोड़ दिया गया है।
जी।
जांच और इक्तिसाब दोनों अलग अलग नहीं बल्कि एक हैं, तो लाजमी हिस्सा बना दिया गया है जांच को इक्तिसाब का, लर्निंग प्रोसेस का।
एक। जी। जी।
तो इसको अगर हम देखेंगे तो तीन हिस्से हैं इसके।
जी।
एहतिसाब बवक्त इक्तिसाब, असेसमेंट एज लर्निंग, यानी सीख के लिए, सीखने के दौरान जो है ना असेसमेंट किया जाए, एहतिसाब किया जाए, किस तरह जो है ना वो आगे बढ़ रहा है बच्चा।
सीखने के दौरान दौरान उसका असेसमेंट किया जाए, क्या जी। जी।
उसके बाद इसलिए एहतिसाब किया जाए, असेसमेंट किया जाए कि उसकी तरक्की हो, बच्चा जहां कहां तक हासिल किया है, बल्कि और उसको आगे बढ़ाने के लिए, फ़रोग देने के लिए, उसकी उसका सतह मालूम करने के लिए, और जो है ना वो कितना सीखा है उसकी भी जांच करने के लिए।
जी। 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 यानी कि वो सीखने के अमल के बाद जो है।
हाँ, ये ये पीरियोडिकल है, ये तीसरा वाला पीरियोडिकल यानी टर्मिनल एग्जाम, समेटिव एग्जाम जो है ना, कितने फीसद सीखा है एक सिलेबस या एक जो है ना निसाब, उसे एक मीखात तक यानी एक वक्त तक जो है ना पढ़ाया गया है, छह महीने तक पढ़ाया गया है, उसमें वो कितने हद तक कामयाब हुआ है, क्या वो तीस फीसद कामयाब हुआ है या चालीस फीसद कामयाब हुआ है, या जितनी चीजें उसे सिखाई गई हैं क्या वो पूरी पूरी हंड्रेड यानी अस्सी फीसद वो सीखने में कामयाब हुआ है, उन चीजों के ऊपर जो है ना वहाँ इसमें हम जो है ना तवज्जो दिए हैं।
जी। जी। जी।
तो अगर हम जो है ना देखेंगे तो किन नुकात की जांच की जाए, किन नुकात की जांच की जाए CCE के तहत, तो ये भी जो है आरटी के तहत भी तय कर दिया गया है।
सही है,
और CCE में यहाँ पर हम देखेंगे कि अगर हम अव्वल ता पंजुम जमात तक ले लें तो वहां पर देखेंगे ज़बान अव्वल Urdu, अगर दीगर ज़बानें हैं तो तेलुगु मादरी ज़बान में तालीम, उसी तरह रियाजी अर्थमेटिक या मैथ्स, माहौलियाती मुताला एनवायरमेंटल स्टडीज, अंग्रेजी, फ़ुनून लतीफ़ा आर्ट एंड कल्चर की तालीम, इसी तरह तालीम सेहत यानी हेल्थ एजुकेशन यानी सेहतमंद किस तरह रहे उससे मुताल्लिक़, जिस्मानी तालीम फिजिकल एजुकेशन, काम वर्क एजुकेशन और कंप्यूटर एजुकेशन, इसी तरह अकदार की तालीम और माविन हयात महारतें यानी लाइफ स्किल्स को भी जो है ना प्राइमरी लेवल पे जो है ना शामिल किया गया है।
जी। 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 जी।
इसी तरह अगर हम हाई स्कूल लेवल पर अगर देखेंगे CCE में आ, किन किन इन नुकात की जांच की जानी चाहिए बच्चों को पढ़ाने के, तो देखेंगे ज़बान अव्वल Urdu हो सकती, दीगर मादरी मादरी दीगर लोगों की अगर मादरी ज़बान तेलुगु है तो तेलुगु हो सकती है, अगर इंग्लिश अगर है तो इंग्लिश हो सकती है। ज़बान दुवम के तहत कोई हिंदी को ले सकते हैं, इख्तियार कर सकते हैं या तेलुगु इख्तियार कर सकते हैं। ज़बान सुवम तो सबके लिए जो है ना यहाँ पे आम है, सब मुश्तरक है इसी तरह रियाजी देखेंगे हम सबके लिए मुश्तरक है।
जी।
अब यहाँ पे हम यहाँ पे माहौलियाती मुताला को जो है ना यहाँ पे फिर जो है ना इल्म साइंस का नाम दिया है और समाजी इल्म दो हिस्सों में तकसीम कर देके, क्योंकि लेवल सतह बढ़ रही है तो इन चीजों का यहाँ पर वो लोग जो है ना यहाँ पे जांच की जानी चाहिए। उसी तरह फ़ुनून लतीफ़ा, सकाफती तालीम, तालीम सेहत, जिस्मानी तालीम, काम कंप्यूटर की तालीम, इकदार वैल्यू एजुकेशन या माविन हयात महारतों की भी जो है ना तालीम की जो है ना यहाँ पर जांच की जानी चाहिए।
नाज़रीन, आपके स्क्रीन पर जो है अलीम साहब ने डिटेल्स और तफसील से जो है इसको पेश किया है कि।
प्राइमरी लेवल और हाई स्कूल लेवल पर ज़बान के तहत किन किन नुकात, CCE के तहत किन किन नुकात का आ सकता है, इन पर भी सवालात बन सकते हैं। जैसा कि आपने कहा कि सतही तौर पर भी सवालात पूछे जा सकते हैं और इस सब्जेक्ट के तय तक भी सवालात पूछे जा सकते हैं। तो अजीज़ तलबा, आप इसकी अच्छी से तैयारी करें और मैं आपसे गुजारिश करता हूँ अलीम सर कि आप ये बताएं आगे और मज़ीद कौन से टॉपिक्स इसमें शामिल हैं जिस पर सवालात आ सकते हैं।
देखिए, मजमून वारी एक अगर ज़बान हम देखे हैं कि ज़बान अव्वल यानी फर्स्ट लैंग्वेज में जो मादरी ज़बान हो सकती है, तो उसमें कौन कौन सी चीज़ें बच्चे को आना, किन किन चीज़ों की जांच की जानी चाहिए।
जी। जी।
देखेंगे तो सुनना, सोच कर बोलना, पढ़ना, समझ कर इजहार ख्याल करना, खुद लिखना, लफ्जियात, तख्लीकी इजहार और तौसीफ़, अच्छी चीज़ों की जो है ना आह वाह तारीफ करना, अच्छाई की तारीफ करना और ज़बान शनासी ने ग्रामर वगैरह को भी जो है ना शामिल किया गया है।
जी। जी। तारीफ
इसी तरह अगर हम रियाजी में देखेंगे, इन चीज़ों की जांच की जाएगी, बच्चा किस तरह मसले का हल कर रहा है, वो जो मसले को हल कर रहा है क्या सबूत प्रूफ वगैरह दे रहा है या नहीं, उसको जो है ना इजहार कर रहा है, कम्युनिटी के दरमियान रब्त जाहिर कर रहा है और रिप्रेजेंट कर रहा है, इन तमाम चीज़ों की जो है ना यहाँ पर रियाजी में हम देखेंगे।
जी। जी।
इसी तरह माहौलियाती मुताले में देखेंगे तसव्वुरात की तफ़हीम, सवालात करना, मफरूज़ात कायम करना, तजुर्बात, हल्के अमल के मुशाहिदात, मालूमाती महारतें, शक्ल उतारना,
जी। जी।
नक्शा तौसीफ़, अच्छाई की अच्छा औसाफ बयान, इक़दार, हयाती तनु और बाशऊर रहना। इसी तरह से इल्म साइंस में देखेंगे हम तसव्वुरात की तफ़हीम, हर एक में अगर देखेंगे हम तसव्वुरात की तफ़हीम, सवालात करना, मफरूज़ात कायम करना, बच्चा सवाल कर रहा है या नहीं उसकी भी जांच करना है और उन्हें किसी से मुताल्लिक़ मफरूज़ा कायम कर रहा है उसकी भी जांच करना है।
जी। जी। जी।
तजुर्बात करना, हल्के अमल के मुशाहिदात, बच्चा तजुर्बा किस तरह कर रहा है, तजुर्बे के अंदर जो स्किल्स आना है, एक्सपेरिमेंटल स्किल्स उसके अंदर आ रहे हैं या नहीं, एक्सपेरिमेंटेशन के स्किल्स।
जी।
उसी तरह मालूमाती महारतें, शक्ल उतारना, नमूने तैयार करना, तौसीफ, जमालियाती हिस्स, इक़दार, रोजमर्रा जिंदगी में जो मालूमात हासिल हुई हैं उसको उसका इतलाक करना, वो कर पा रहा है या नहीं उसकी भी जांच करना है। उसी तरह हयाती तनु की भी। समाजी इल्म में अगर हम देखेंगे तसव्वुरात की तफ़हीम, जो पढ़ रहा है उसका तसव्वुर आना उसके अंदर, बच्चे के अंदर जो जो कॉन्सेप्ट है, जो भी मौजू है उसको समझना, फिर दिए गए मवाद का मुताला करना, फहम हासिल करना, इजहार करना, मालूमाती महारतें, मालूमात इकट्ठा करना या उसका तजिया करना, उसको जो है समझ के उसको फिर उसके बारे में अपना ख्याल जाहिर करना।
जी।
इसी तरह हम असर नुकात, यानी एक ज़माने में होने वाले वाक़यात, यानी ट्रंप अगर जो है अमेरिका में इलेक्टेड हुआ, उसी दौरान जो है ना दूसरे मुल्क में कौन बादशाह था, मोदी है।
जी। जी। जी।
तो इस ज़माने में होने वाले वाक़यात या के बारे में अपना तबसरा करना, या इस ज़माने में होने वाले या इस दौर में होने वाले, इस दौरान होने वाले, हाल में होने वाले कई वाक़यात के ऊपर जो है ना अपनी राय आज़ादाना तौर पर ज़ाहिर करना, ऐसी राय ज़ाहिर करना जिससे दूसरों को ठेस ना पहुंचे।
जी। जी। का अच्छा। ना पहुंचे। ये
उसी तरह नक्शे जाती महारतें हैं, तारीफ करना है, तौसीफ और जमालियाती हिस्स शामिल है। अगर हम जो है ना ये तो जो है ना हम देखेंगे सिर्फ मजमून वारी थे, ये तो जो है ना निसाबी थे।
मजमून वारी थे, निसाबी थे।
अब हम निसाबी अगर देखेंगे, हम रंग भरना, फुनून में देखेंगे रंग भरना, सजावट करना, तस्वीर बनाना, नमूने तैयार करना, शक्लें बनाना, खिलौने बनाना, ओरिगामी, टानग्राम, इसी तरह गीत गाना, मौसीकी के आलात इस्तेमाल करना, मुकामी फ़नून का मुजाहरा करना, ड्रामे पेश करना, इकबाबी ड्रामे पेश करना।
जी। जी। हम्म,
इसी तरह अगर हम देखेंगे सेहत और वर्जिश की तालीम, खेल कूद में हिस्सा लेने की भी जो है ना एक उसका जो है ना नोट करना है, दिलचस्प इंटरेस्ट करना है, स्पोर्ट्समैन स्पिरिट, ये खास तौर पे आपको बता रहा हूँ, उसका भी जो है खेल का जज्बा, खेल के उसका भी जो है ना जांच की जानी चाहिए।
जी। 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 या जांच की जानी चाहिए।
योगा और मराकबा भी जो है ना हमारे हिंदुस्तान की तहजीब है, वो भी उसमें किस तरह पार्टिसिपेट हो रहा है उसका भी जो है ना जांच करना, जिस्मानी तौर पे उसकी उम्र के लिहाज से उसके अंदर नशोनुमा हो रहा है या नहीं उसकी भी जांच करना, जिस्मानी सफाई, सेल्फ हाइजीन अवेयरनेस अपने सेहत के बारे में उसकी भी जो है ना जांच करना है, सेहत, ग़िज़ाई आदतें, माहौल की सफाई वगैरह तमाम चीज़ों किस तरह उसमें पार्टिसिपेट हो रहा है उन तमाम चीज़ों की भी जांच करनी चाहिए।
जी। जी। जी।
काम और कंप्यूटर की तालीम अगर हम देखेंगे, कंप्यूटर की मदद से सीखना, कंप्यूटर का इस्तेमाल कर सी, करना सीखना, इसी तरह छोटी छोटी चीज़ें बनाना, दस्तकारी वगैरह के दस्तकारी, लकड़ी वगैरह के इस्तेमाल करके, मिट्टी वगैरह की चीज़ें बनाना या लिफाफे बनाना या कागज़ से मुख्तलिफ चीज़ें बनाना, ये छोटी छोटी चीज़ें बना के सीखना जिससे उनके अंदर काम करने का जज्बा आना, तो ये इनकी भी जांच करनी चाहिए।
जी। करते जी। जी, लकड़ी वगैरह के, मिट्टी वगैरह के, जी। जी।
इस तरह से जो है ना हम देखेंगे इकदार की तालीम, माविन हयात महारतों की तालीम देखेंगे, अच्छे बुरे की तमीज़ आना, बेहतर बर्ताव होना, उसके अंदर दस्तूरी अकदार होना, कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज उसके अंदर आना, हाँ बिल्कुल, यकसानियत का जज्बा आना, भाईचारगी का जज्बा आना।
जी। जी। बच्चे के अंदर, जी हाँ, जी हाँ, यानी
इसी तरह हम देखेंगे बर्दाश्त, क़ुव्वत बर्दाश्त, दूसरों को बर्दाश्त करना, रहम और हमदर्दी का जज्बा आना, जज्बे यगानत और इनफरादी अकदार, ये तमाम चीज़ें उनके अंदर आने की ज़रूरत है।
जी।
तो हम देख
आइए नाजरीन, जैसा कि आपने अभी मुख्तलिफ पहलुओं पर मोहम्मद अलीम साहब, अलीमुद्दीन साहब से जानने की कोशिश की, इन नुकात को जो अभी आप देख चुके हैं अपने स्क्रीन पर, इन नुकात को नोट कर लें और इस प्रोग्राम को आप SoFTNET T-SAT पर भी मुशाहिदा कर सकते हैं। आइए अब मैं अलीम साहब से मज़ीद ये जानने की कोशिश करूंगा कि किस तरह से जो है इस मौजू जो CCE के तहत आने वाली चीज़ें हैं इनकी वजाहत करें। जैसा कि मजमून वारी तालीमी मयारात का आपने पूरा जिक्र किया है, इस पर अच्छी सी बहस की है ताकि हमारे वो नाजरीन और GURUKULAM के जो होने वाले असातिज़ा जो है इस प्रोग्राम को देखें और अच्छे निशानात हासिल करें। आइए इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं।
तैयब साहब, जांच अब जो हम बोल रहे हैं कि तमाम चीज़ें की जांच की जानी चाहिए तो कैसे करें?
जी,
ये तो बात आती कि कैसे करें, तो उसका एक तरीक़ेकार जो है ना सीसी दिया दिया गया है, बताया गया है कि ये इस तरीके से हम जो है ना बच्चों की तमाम चीज़ों की हम जांच करेंगे।
CCE के तहत दे दिया गया। अच्छा, जांच करनी चाहिए।
तो इसको हम दो हिस्सों में तकसीम किए हैं।
जी
पहले एक तो तक, एक हिस्सा है तश्कीली जांच और एक दूसरा मजमूई जांच, फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन, समेटिव इवैल्यूएशन, दो हिस्से बना दिए गए हैं इसके।
जी जी। सर, मैं आपसे जानना चाहता हूं कि जैसा कि आपने बेहतरीन अंदाज में ये बताया कि इसके तरीक़े भी दिए गए हैं और उनके नाम भी बताए, तो आप हम हमें ये बताइए कि ये तश्कीली जांच होती क्या है और इसकी तारीफ़ बताइए और इसके तरीक़े क्या हैं, ताकि ये वो तलबा जो इस प्रोग्राम को देख रहे हैं वो आसानी से मजमून को आसानी से समझ सकें। तश्कीली जांच से क्या मुराद है?
फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन दरअसल टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के साथ चलने वाला, कमरे जमात के अंदर और कमरे जमात के बाहर चल बिला खौफ और खतर चलने वाला, और ये जो है ना तरीक़ेकार है।
जी जी जी।
बच्चों के साथ रह के बच्चों के टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में बच्चों की जांच करना, क्लासरूम के अंदर और क्लासरूम के बाहर जांच करना, तो ये तरीक़ेकार को जो है ना हम फॉर्मेटिव असेसमेंट बोलेंगे।
और क्लासरूम के बाहर। जी
आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, तश्कीली जांच बिला खौफ ख़तर, आज़ादाना माहौल में बच्चों के लिए मददगार, इक्तिसाब के अमल को तेज तर करने वाला और तुलबा की तरक्की का मुसलसिल जायजे का बेहतरीन तरीका है।
जी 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 जी।
यानी वक्तन फ़क्तन उस बच्चों की जांच मुसलसिल करने वाला है, क्योंकि मुसलसिल हम पहले बोले हैं तो ये मुसलसिल वाले अमल के लिए तश्कीली जांच।
होती रहेगा। जी जी जी।
तो और ये जांच तदरीसी इक्तिसाबी अमल के दौरान मुसलसिल फीडबैक फराहम करने के लिए, किसके लिए फीडबैक?
जी।
टीचर के लिए, और मुतालिम दोनों को अपनी तस्हीह करने के मौके फराहम करती है।
टीचर के लिए फीडबैक है कि वो तुलबा।
ये इतनी अच्छी जो है यहाँ पे असेसमेंट है।
जी
अगर हम इसको मजीद देखेंगे, ये जो है ना दौरान तदरीस इक्तिसाबी अमल के दौरान बच्चों की तरक्की के अमल का अंदाज़ा लगाया जा सकता।
जी जी जी
इससे अगर जो है ना इक्तिसाबी मौके में बच्चे किस तरह रद्द-अमल ज़ाहिर कर रहे हैं और तदरीसी इक्तिसाबी अमल में किस तरह मुनहमिक हैं, मुशाहिदा किया जाए।
जी
इसके अलावा नोटबुक्स, असाइनमेंट्स, दीगर तहरीरी और मंसूबे काम वगैरह का भी जायजा लेते हुए जांच करने का नाम है। अगर हम देखेंगे ये तदरीस अमल के साथ साथ होने वाली जांच है, अलग नहीं होती बल्कि तदरीस के साथ साथ होने वाली है। इसमें ज़बानी, तहरीरी तौर पे बच्चों की तरक्की का मुशाहिदा करने की गुंजाइश है और बच्चों के अंदर पाए जाने वाली खामियां और टीचर जो पढ़ा रहा है वो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में जो मेथड अडेप्ट किया है, तरीके तदरीस अडेप्ट किया है, उसके अंदर होने वाली गलतियों या खामियों को भी दूर करने का मौका फराहम करने वाली ऐसी जो है ना बेहतरीन है।
जी,
तो हम देखेंगे अगर जो है ना,
तो अलीम सर मैं आपसे एक सवाल ऐसा क्या मेरे दिमाग में आ रहा है कि क्या एक सवाल आ सकता है कि तश्कीली जांच जो है तुलबा के लिए जो है कमरे जमात और कमरे जमात के बाहर हो सकती है, इसको डैश कहते हैं।
बिल्कुल,
तो ये एक सवाल आ सकता है। या ऐसे ये तश्कीली जांच का ऐसा भी हो सकता है कि तुलबा और मुअल्लिम अपनी खामियों को बर वक्त दूर करने के लिए कौन सी
इस्तेमाल कर सकते हैं, कौन से तरीके जांच को इस्तेमाल
कर सकता है, तो इसके जवाब में तश्कीली जांच ऐसे आ सकते हैं, आइए इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए मैं Mohd Aleemuddin सर से ये जानना चाहूंगा कि मजीद जो है, जैसा कि आपने कहा तश्कीली जांच, इसके बाद जो है तश्कीली जांच के ज़राए क्या हैं, इस पर आप थोड़ी सी नज़र डालें।
बिल्कुल आ सकते हैं। सब तश्कीली जांच जो है ना हम चार तरीकों से करते हैं। तफसील में अभी वक्त की कमी है, तफसील में सरसरी देखेंगे, चार चीजों पे करते हैं, चार नुकात हैं। बच्चों की शराकतदारी रद्द अमल पहला नुक्ता, तहरीरी काम दूसरा नुक्ता, मंसूबे काम तीसरा नुक्ता, मुख्तसर इम्तिहान चार चौथा नुक्ता। तो ये चार नुकात हैं। अगर हम देखेंगे पहले नुक्ते के बारे में, बच्चों की शराकतदारी रद्द अमल क्या है
जी,
बच्चों की शराकतदारी क्या है, तो यहाँ पे हम देखेंगे बच्चे यहाँ पे बच्चे जो है ना क्लासरूम में टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में किस तरह जो है ना अपना रद्द अमल ज़ाहिर करते हैं, वो टीचर देख के इसको जो है ना यहाँ पे पूरे प्रोसेस में उसको मार्क्स देते हैं। इसी तरह बच्चे बच्चों की लिखी गई तहरीरों में नोटबुक्स हैं, फिर जो है ना उनके मंसूबे काम हैं, या जो है ना और कुछ काम असाइन किया गया है वो करने की जो तहरीर करते हैं उसकी बुनियाद पे मार्क्स देते हैं। इस तरह इसमें नोटबुक्स हैं, दरसी किताबों में किस तरह फुल अप करते हैं उनको भी जो है ना देखें। इसी तरह मंसूबा काम आ, में अगर हम देखेंगे ये किस तरह वो मंसूबे काम में हिस्सा ले रहे हैं, ग्रोह की क़यादत कर रहे हैं, मंसूबे काम में रिपोर्ट लिख रहे हैं, मुजाहरा कर रहे हैं, फिर मुबाहिजा और तजिया कर रहे हैं। इस तरह से जो है ना इसमें भी हम जो है ना देख सकते हैं। इसी तरह चौथा नुक्ता है इसमें स्लिप टेस्ट, यानी ये 20 नंबर पर रखे जाने वाला, पहले और पहले यूनिट टेस्ट बोल के रखा जाता था, बिल्कुल स्लिप टेस्ट और जो है ना बच्चों को बगैर इसमें मालूम नहीं होता कब रखा जा रहा है।
अब इसे स्लिप टेस्ट का नाम दिया गया। जी।
एक एक यूनिट या दो यूनिट कंप्लीट होने के बाद बच्चों को एक जो टीचिंग आवर रहता वो आवर टीचिंग आवर में जो है ना उसको रख के ले लिया जाता और बच्चों की सलाहियतों का उसमें अंदाजा लगाया जाता।
जी।
इससे बच्चे जो है ना आज इम्तिहान है कल इम्तिहान है ऐसा जो है ना खौफ और खतर के माहौल में नहीं रहते।
अलीम साहब, वक्त की कमी की वजह से हम आखिरी सवाल आपसे ये पूछना चाह रहे हैं, ये तश्कील इल्म था, इसके अलावा समेटिव कितनी बार होता है, ये थोड़ा सा आ, ऐसे ही बता दें तुलबा को, ताकि ये वक्त को मद्देनज़र रखते हुए हम करें, ताकि इस पर सवालात आते हैं तो वो जवाब दे सके।
हाँ तो ये बिल्कुल
समेटिव कब होता है, कितने होते हैं?
बिल्कुल हम जो है तश्कीली जांच जो है ना एक तालीमी साल में चार बार रखते हैं, जुलाई, अगस्त, नवंबर और फरवरी।
जी
इसी तरह आपने कहा कि जो है ना मजमूई जांच के बारे में बताएं। मजमूई जांच एक मीखियात, एक टर, एक, एक पीरियड खत्म होने के बाद इब्तिदा दरों पर मबनी जो है ना जांच है। ये हम जो है ना अक्टूबर या सितंबर अक्टूबर में रखते हैं, या फिर जो है अप्रैल मार्च में जो है ना हमारे पास तेलंगाना रियासत में रखी जा रही है एनुअल एनुअल एग्जाम के तहत।
जी। एनुअल आइए नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं मजमूई जांच को दो बार रखा जा रहा है, एक है सितंबर अक्टूबर, दूसरा है फरवरी मार्च।
ग्रेडिंग
आ, आ, मार्च। आ, इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि ग्रेडिंग ग्रेडिंग दरअसल क्या है, इसको थोड़ा सा शॉर्ट आप बताएं, वक्त की हमारे पास कमी है।
देखिए, जो तेलंगाना एस सी ई आर टी की जानिब से दो किस्म की ग्रेडिंग जो है ना तय की गई है।
जी।
अव्वल ता पंजुम के लिए अगर हम देखेंगे तो ये इस किस्म की ग्रेडिंग दी गई है, यानी A plus A, B plus, B और सी, फाइव पॉइंट स्केल दी गई है।
जी।
और छठवीं तो दसवीं के लिए जो है ना और एक स्केल हमारे पास दी गई है, एट पॉइंट स्केल है, A A one, A two, B one, B two, C one, C two, D और ई।
जी। जी।
तो इस तरह से जो है ना यहाँ पे ग्रेडिंग का तयन किया जाता है। बच्चों को मा, आए मार्क्स की बुनियाद पे जो है ना हम इसे ग्रेडिंग देते हैं।
तो आइए नाजरीन, ये प्रोग्राम आप T-SAT पर मुशाहिदा कर रहे थे। अभी आपने स्क्रीन पर ग्रेडिंग भी मुशाहिदा किया है। ये जो ग्रेडिंग है इसके ताल्लुक से भी सवालात आ सकते हैं, तो आप इन ग्रेडिंग को नोट कर लें। वो तलबा जो GURUKULA UDYOGA GUIDE के तहत इस प्रोग्राम को देख रहे हैं। आइए इस प्रोग्राम को हम वक्त की कमी के हिसाब से अभी ख़त्म करते हैं, फिर कल इस सिलसिले को जारी रखा जाएगा। खुदा हाफिज़।